Hello everyone, welcome to our classes. This is Shubham Gupta here. Students, आज का हम दिन शुरू करेंगे 16 जनवरी के current affairs के साथ। तो जो 16 जनवरी है स्टूडेंट्स, इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट कल ही अनाउंसमेंट हुई। कब अनाउंसमेंट हुई? 15 जैन को अनाउंसमेंट हुई। इस दिन को नेशनल स्टार्टअप डे के नाम से आज के बाद सेलिब्रेट किया जाएगा। तो 16 जनवरी है, इस दिन क्या मनाया जाएगा? नेशनल स्टार्टअप डे। ठीक है, अब क्वेश्चन राइज होता है कि जो ये स्टार्टअप डे है ये किसने अनाउंस किया? किसने अनाउंस किया? तो ये पीएम मोदी ने अनाउंस किया। कब अनाउंस किया? कल ही अनाउंस किया था 15 जैन को कि 16 डे जनवरी को नेशनल स्टार्टअप डे मनाया जाएगा। ठीक है, तो अब इसके बाद मैं आपको एक चीज़ और बता देना चाहता हूँ। ये आपके सामने एक पॉइंट लिखा हुआ है कि जो ये स्टार्ट, स्टार्टअप जो डे था, इससे पहले अभी अभी रिसेंटली एक स्टार्टअप इनोवेशन वीक भी चल रहा था। तो ये भी आपको पता होना चाहिए, स्टार्टअप इनोवेशन वीक भी चल रहा था। और कोई अगर आपको पूछे कि वो कितनी देर का चला, तो आपने बोलना है 10 से 16 Jan 2022 तक चला। ठीक है, और जो ये इनोवेशन वीक था ये कौन चला रहा था? ये आपके सामने लिखा हुआ है बाय डीपीआईटी। ठीक है, डीपीआईटी की फुल फॉर्म क्या होती है? Department for promotion of industry and village trade. तो ये इसकी फुल फॉर्म है। अब ये जो डिपार्टमेंट है तो एक ऑब्वियस सी बात है किसी मिनिस्ट्री के अंडर आएगा। ठीक है, तो वो मिनिस्ट्री का नाम क्या है? ये आता है, ये नीचे ही मैंने लिखा है, under the ministry of commerce and industry के अंडर। ठीक है, तो जो स्टार्टअप इनोवेशन वीक था ये किसने ऑर्गेनाइज कराया था? डीपीआईटी। डीपीआईटी की फुल फॉर्म क्या है? Department for promotion of industry and village trade. और ये किस मिनिस्ट्री के अंडर आता है? Ministry of commerce and industry के अंडर आता है। ठीक है, अब जो ये मिनिस्ट्री है तो इसका कोई मिनिस्टर भी होगा, तो एट प्रेजेंट कौन इनके मिनिस्टर हैं? पीयूष गोयल जी। तो ये आपको पता होना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट है। सब पॉइंट लाए गया हूँ जो पेपर में आ सकते हैं। ठीक है, अब एक और चीज़ आपको पता होनी चाहिए, वो क्या है कि जो ये स्टार्टअप इंडियन इनिशिएटिव था, ठीक है, ये कब स्टार्ट हुआ था? तो ये स्टार्ट हुआ था 16 जैन को, तभी तो आज का दिन ही चुना 16 जैन का नेशनल स्टार्टअप डे के लिए 2016 को। किसने स्टार्ट किया था? इंडियन गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया था। और उस टाइम पे जो इसकी इनॉग्रेशन की थी वो अरुण जेटली जी ने की थी। अरुण जेटली जी ने इसकी क्या की थी? इनॉग्रेशन की थी। तो बच्चों ये था आज 16 जैन के बारे में, आज के दिन क्या-क्या खास हो रहा है। तो आज आपने याद रखना है नेशनल स्टार्टअप डे को आज के बाद 16 जैन को ही नेशनल स्टार्टअप डे मनाया जाएगा। ठीक है, तो जो ये नेशनल स्टार्टअप डे है इसका जो इनो-, इनोवेटिव वीक था, ठीक है, ये किसने ऑर्गेनाइज किया था? डीपीआईटी ने। आपको फुल फॉर्म वगैरह सब बताइए। किसके अंडर आता है? मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स और इंडस्ट्री के अंडर, और उसके मिनिस्टर कौन है? पीयूष गोयल जी। और ये स्टार्ट कब से हुआ था? 16 जैन 2016 से ही हुआ था और अरुण जेटली जी ने इसकी इनॉग्रेशन की थी। तो I hope आपको नॉलेज मिला होगा। अब हम चलेंगे नेक्स्ट टॉपिक पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which country will buy BrahMos cruise missile from India. जो ये ब्र-, इंडिया की ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल है, ठीक है, ये कौन सी कंट्री इंडिया से बाय करेगी? तो इसका आंसर है फिलीपींस, ठीक है। तो ये इंडिया से बाय करेगी ब्रह्मोस क्रूज, अ, मिसाइल को। अब आपको पता है ये जो फिलीपींस कंट्री है ये किस वजह से ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल इंडिया से बाय करना चाहती है, ठीक है। एक्चुअल में आपको पता है ये अपनी, ये अपनी आर्मी के लिए, जो इसकी नेवी आर्मी है उसके लिए बाय करना चाहती है। तो ऐसा क्यों, वो मैं आपको बता दूं थोड़ा सा। इधर कंट्री है, ठीक है, फिलीपींस, इधर आता है साउथ चाइना सी, ठीक है, और इधर है चाइना। तो ये चाइना से प्रोटेक्शन के लिए, ठीक है, चाइना के ओवर the सी चाइना को कंट्रोल करने के लिए anti ship missile BrahMos cruise missile India से बाय करेगी, ठीक है। और इसकी कीमत क्या होगी, ये इंडिया को कितना पे करेगी? 375 मिलियन यूएस डॉलर, ठीक है। तो ये भी आपको पता होना चाहिए था, ठीक है। तो कौन सी country BrahMos cruise missile India से बाय करेगी? फिलीपींस, ठीक है। तो हम स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, who will captain the women's hockey Asia cup. तो women's hockey Asia cup 2022 in Muscat, ठीक है, मस्कट में वुमेन्स हॉकी एशिया कप होने जा रहा है 2022, उसकी कैप्टन कौन है? तो उसकी कैप्टन का जो एक्चुअल आंसर है वो अभी इस टाइम पे कौन है? सविता पुनिया जी। तो सविता पुनिया उसकी कैप्टन है और ये इंडिया हॉकी टीम में किस हिसाब से खेलती हैं? इनको गोलकीपर है, ये इंडियन हॉकी टीम की गोलकीपर है, ये आपको याद रखना है। अब जो ये मस्कट है ये बेसिकली कहाँ पे है? ये ओमान में है, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। अब इस बार सविता पुनिया जी को कैप्टन बनाया गया है। यूजुअली जो कैप्टन है उनका नाम है रानी रामपाल। तो रानी रामपाल को कुछ इंजरी हुई है जिसकी वजह से सविता पुनिया जी को कैप्टन बनाया गया है। तो ये क्वेश्चन भी स्पोर्ट्स के करंट अफेयर के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है who became the most preferred UPI beneficiary bank in India. तो इस बार का सबसे ज़्यादा preferred UPI beneficiary bank India में कौन बन गया है? तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है आपका पेटीएम पेमेंट बैंक। तो जो ये पेटीएम पेमेंट बैंक है ये यू, ये UPI beneficiary bank most preferred है, ठीक है, सबसे ज़्यादा लोग इसी को ही प्रेफर कर रहे हैं। अब ऐसा क्यों हो गया? तो इसका रीज़न मैंने आपको सामने बताया हुआ है। अभी अभी रिसेंटली सर्वे हुआ, जिस सर्वे में क्या हो गया, 926 million UP transactions, 926 million UP transaction सिर्फ एक महीने में पेटीएम पेमेंट बैंक से हुई है, ठीक है। और इसकी थोड़ी एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन मैं आपको बता दूं, यूपीआई की फुल फॉर्म ये लिखी हुई है, unified payment interface, unified payment interface, ठीक है। अब ये है क्या, ये एक सिस्टम है, सिस्टम मतलब एक ऐप है, ठीक है, जिसने पावर दी हुई है मल्टीपल बैंक अकाउंट्स को इनटू सिंगल मोबाइल एप्लीकेशन। ये एक ऐसा सिस्टम है, आपने देखा होगा जब भी आप यूपीआई करते हो तो आपके फ़ोन पे एक मोबाइल ऐप होती है, मोबाइल ऐप में आप किसी के भी बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हो, किसी के भी बैंक से ले सकते हो। तो इसमें मल्टीपल बैंक अकाउंट्स का यूज़ कर सकता है सिंगल एक मोबाइल ऐप में। तो ये यूपीआई की फुल फॉर्म है, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, ठीक है, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। तो इस बार सबसे बेनिफिशरी बैंक यूपीआई का most preferred UPI beneficiary bank India में कौन रहा? पेटीएम पेमेंट बैंक। चलेंगे नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, when will the Republic Day celebration starts every year. तो हर साल जो रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन है वो 24 जैन से स्टार्ट होती थी, ठीक है। इस साल इन्होंने क्या किया है, 23 जैन से, इस साल के बाद हर साल 23 जैन से ही स्टार्ट होगी। ऐसा क्यों हो गया? देखो मैंने आपको बताया हुआ है पहले, प्रीवियसली 24 जैन से स्टार्ट होती थी, और ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि जो 23 जैन है उस दिन सुभाष चंद्र बोस जी की जयंती है, इस दिन उनका जन्म हुआ था, और इस दिन को किस नाम से जाना जाता है? पराक्रम दिवस से जाना जाता है। ये इंपॉर्टेंट है, किस ने, किस के जन्मदिन को पराक्रम दिवस से जाना जाता है, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है, तो आप बताओगे नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती को पराक्रम दिवस के रूप में जाना जाता है। अब इनका बर्थ कब हुआ था? 23 जैन 1897 में हुआ था, 1897 में इनका बर्थ हुआ था। और पहले तो ये 24 जैन से ही रिपब्लिक डे मनाया जाता था, मगर इस बार 23 जैन से रिपब्लिक डे मनाया जाएगा। तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, ठीक है। अब हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, where was the eighteenth Kachai lemon festival celebrated. तो कचाई लेमन ये नींबू को बोला जाता है, कचाई लेमन, ठीक है। तो एटीन्थ कचाई लेमन फेस्टिवल कहाँ मनाया गया, कौन सा? एटीन्थ। तो आंसर है मणिपुर। अब मणिपुर में क्यों मनाया गया? क्योंकि ये जो लेमन है ये मणिपुर की ही पैदावार है। तो ये जो कचाई नाम पड़ा ये विलेज के ऊपर पड़ा, तो मणिपुर में कचाई विलेज है, ठीक है, उसमें जो लेमन है तो उधर मनाया जाता है कचाई लेमन फेस्टिवल। और ये जो कचाई विलेज है ये कौन से डिस्ट्रिक्ट में है मणिपुर की? उखरुल डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। अब एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बता दूं कि इस कचाई लेमन को जीआई टैग भी मिला हुआ है, ठीक है। इस कचाई लेमन को जीआई टैग भी मिला हुआ है। जीआई टैग का मीनिंग क्या है, कोई फुल फॉर्म अगर बता सकते हैं तो प्लीज़ पॉज करिए और बताइए। मैं आपको बता देता हूँ, इसका, इसको बोलते हैं ज्योग्राफिकल आइडेंटिफिकेशन, ठीक है, ज्योग्राफिकल आइडेंटिफिकेशन।
तो जो जीआई टैग है ये एक्चुअल में एक नेम होता है या कोई साइन होता है सर्टन प्रोडक्ट का, ठीक है, जो पर्टिकुलर ज्योग्राफिकल लोकेशन को रिप्रेजेंट करता है। मतलब कोई चीज़ किसी जगह के नाम पे फेमस हो या कोई जगह किसी चीज़ के नाम पे फेमस हो तो फिर जीआई टैग दिया जाता है, ठीक है। तो जो कचाई विलेज है वो कचाई लेमन के नाम पे फेमस है, इसलिए कचाई लेमन को उस जगह का टैग दिया गया है जीआई टैग, ठीक है। I hope आपको ये लेक्चर अच्छे से समझ आए होंगे, ठीक है। अब कोशिश मैं करूंगा आपकी करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस और बढ़ाऊंगा, ठीक है। आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको जो हमारे करंट अफेयर्स हैं उनकी पीडीएफ भी मैं कोशिश करूंगा टीम से बात करके वो भी आपको प्रोवाइड की जाएगी। Thank you students, have a nice day.